Subscribe to my channel Suraj Prakash for more amazing content.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पे। दोस्तों, भारत में एक और नया बजट स्मार्ट टीवी लॉन्च हो चुका है एकाई की तरफ से, और इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो एंड्रॉइड नहीं है, it's an Amazon Fire OS. जानते हैं दोस्तों इसकी एक एक डिटेल्स के बारे में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि दोस्तों इस टीवी को खरीदने की लिंक जो है मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां पे जाके जरूर इस चीज को जो है चेकआउट कीजिए और आपको पसंद आती है तो आप बिल्कुल उसे खरीद सकते हैं। बात करते हैं सबसे पहले प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग रखी है दोस्तों अराउंड 23,999 रुपीज। 43 इंच का फुल एचडी पैनल आपको यहाँ पे जो है देखने को मिल जाता है फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। A to Z popular apps का सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, चाहे वो अमेजॉन प्राइम वीडियो हो, प्राइम म्यूजिक हो, नेटफ्लिक्स हो, यूट्यूब हो या फिर डिज्नी हॉटस्टार हो। ए टू जेड जो है आप लोगों को यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल जाता है। स्टैंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, काफी अट्रैक्टिव है। दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि 43 इंच की टीवी जो है आजकल लगभग मैं कहूंगा नॉर्मल साइज की टीवी हो गई है। बाकी देखा जाए तो 55 इंच की और 50 इंच की 4K टीवीज भी मार्केट में आजकल अच्छी कॉम्पिटेटिव प्राइस में अवेलेबल है। साउंड की बात करूं तो यहाँ पे दोस्तों आपको डॉल्बी ऑडियो और डीटीएस टूर साउंड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। क्योंकि ये Amazon Fire OS है तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को जो है सर्च में अलेक्सा देखने को मिल जाती है। आप माइक से, जैसे कि एंड्रॉइड टीवी में माइक से गूगल असिस्टेंट से बातें कर सकते थे, इसमें जो है आप अलेक्सा से वॉइस सर्च कर पाएंगे, hey Alexa play this and that. तो आप लोगों के लिए जो है बहुत आसानी यहाँ पे दिखने वाली है। बात करें कुछ और चीजों की तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूं कि 32 इंच के और 50-55 इंच के 4K मॉडल्स भी आप लोगों को जो है आगे चल के देखने को मिलेंगे। प्राइसिंग यहाँ पे 32 इंच की 15,000 रुपीज आ गई है, लेकिन 50 और 55 इंच की 4K UHD TVs की प्राइसिंग जो है दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे नहीं देखने को मिलती है। रिफ्रेश रेट की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको जो है देखने को मिल जाता है। तीन HDMI पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। 20 वॉट का पावरफुल मैं कहूंगा डिसेंट साउंड आउटपुट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों। और ऑल इन वन रिमोट आपको जो है हॉट कीज फॉर कन्वीनियंस देखने को मिल जाती है, जैसे कि एंड्रॉइड टीवी के रिमोट में भी होता है दोस्तों। यहाँ पे भी आप लोगों को जो है रिमोट में प्राइम, नेटफ्लिक्स और कुछ चीजों का जो है बटन देखने को मिल जाएगा। प्रोसेसर टू बी स्पेसिफिक यहाँ पे मेंशन नहीं किया हुआ है, लेकिन यहाँ पे रैम एक जीबी है और स्टोरेज आपको जो है एट जीबी देखने को मिल जाता है दोस्तों। फिर उसके बाद बात करें तो यहाँ पे क्रोमकास्ट आपको जो है बिल्ट इन देखने को मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी चीज है। एक यूएसबी पोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बाकी सारी एप्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स की यहाँ पे डिस्कवरी प्लस जिसके बहुत सारे एड्स आते रहते हैं, इनका सब्सक्रिप्शन उठाने के लिए, वो आपको देखने को मिल जाते हैं। एप्पल टीवी का भी दोस्तों यहाँ पे आपको सपोर्ट मिलता है, जो कि काफी अच्छी चीज है। फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूं कि टीवीज आजकल जो है एक लॉन्ग टर्म मार्केट हो गया है। पहले जैसा नहीं है कि टीवीज जो एक बार कंज्यूमर को दे दी तो मींस बस उसी से प्राइस ले लेंगे। आजकल क्या करते हैं दोस्तों, टीवीज आप ज्यादा से ज्यादा कंपनी सस्ते में बेचती है, क्योंकि वो जानती है कि आगे चल के लोग कुछ ना कुछ सब्सक्रिप्शन बेस्ड कुछ ना कुछ चीजें उठाएंगे, तो वैसा ही कुछ इनका भी कमीशन रहता है दोस्तों। तो लॉन्ग टर्म में जो है इनकी कमाई हो जाती है। तो इसलिए आपको पहले के मुकाबले जो है आजकल टीवियां थोड़ी सस्ती देखने को मिलती हैं।
बात करें डिस्प्ले की तो 43 इंच का, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है, अराउंड 110 सेंटीमीटर डायगनली आपको देखने को मिल जाता है। टीवी दोस्तों उतनी ज्यादा लाइट वेट नहीं है, still it's a very thick TV, लेकिन इस for the purpose it is meant for, क्योंकि 43 इंच का टीवी यूजुअली घरेलू टीवी हो जाता है और आप चाहे तो आप इसे अपने होटल या फिर अपने ढाबे पर भी रख सकते हैं। पैनल दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे ए प्लस डीलेड पैनल देखने को मिल जाता है। डुअल बैंड वाईफाई सपोर्ट करता है और अमेजॉन सर्च जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया वो भी यहाँ पे सपोर्टेड है। फुल एचडी रेजोल्यूशन में आपको जो है यहाँ पे पैनल देखने को मिलता है। डॉल्बी ऑडियो डीटीएस सराउंड जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, और यहाँ पे स्क्रीन मिररिंग भी आप कर सकते हैं बहुत आसानी से। और जहां तक वाइड व्यूइंग एंगल की मैं बात करता हूं तो 178 डिग्री का वाइड व्यूइंग आपको एंगल देखने को मिल जाता है। टीवी का वेट अराउंड 5 केजी आपको दोस्तों देखने को मिलता है, which I think is okay okay. बाकी चीजों की बात करें तो यहाँ पे वन जीबी रैम और एट जीबी रोम आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। सो ओवरऑल काफी ज्यादा मैं कहूंगा Xiaomi OnePlus को एक अच्छा टक्कर देने के लिए जो है दोस्तों कॉम्पिटिटर मिल चुका है। भले ही वो जो कॉम्पिटिटर हो एंड्रॉइड टीवी पे हो, लेकिन दोस्तों आप खुद ही बताइए कि जब बात टीवी पे आती है तो यूजुअली 99% ऑफ द पीपल सिर्फ पॉपुलर ऐप्स ही इस चीज पर इंस्टॉल करते हैं, बिकॉज ऐसा तो है नहीं कि आप टीवी पर जो है अप स्टॉक इंस्टॉल कर रहे हो या फिर कुछ स्टॉक मार्केटिंग की ऐप इंस्टॉल कर रहे हो, उसके लिए जो है आप लोगों के पास अलग से मोबाइल रहता ही है। तो और जहां तक कोई भी प्लेटफॉर्म हो, हर मेजर चीज जाए यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, डिस्कवरी प्लस और वूट्स हो गया, तो ये सारी चीजें तो हर प्लेटफॉर्म पे आपको देखने को मिल जाएगी। सो प्लेटफॉर्म की जो है दोस्तों यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अमेजॉन एलेक्सा यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, तो ये देखना होगा कि ये गूगल असिस्टेंट के मुकाबले कितना अच्छा काम यहाँ पे करती है। और ये लोग हर जगह यही बोल रहे हैं दोस्तों कि hey Alexa plays movie, play latest song, wake me at 7। So like lot of interesting command you can give. यहाँ पे आप इससे जो है दोस्तों अलार्म भी सेट कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों।
Thank you, have a nice day.